कक्षा छह के अध्याय एक के तीसरे वीडियो में आपका स्वागत है। इससे पहले के दो वीडियो में हम संख्याओं के बारे में जान चुके हैं। यदि आपने वह वीडियो नहीं देखे हैं तो पहले उन दो वीडियो को देखकर और फिर तीसरे वीडियो में कही गई बातों को समझने का प्रयास करें। इस वीडियो में हम संख्याओं के स्थानीय मान और उनके Prasarit rup के बारे में चर्चा करेंगे। स्थानीय मान और संख्याओं के Prasarit rup के बारे में हम छोटी कक्षाओं में भी पढ़ चुके हैं, लेकिन अब हम कुछ बड़ी संख्याओं के स्थानीय मानों के बारे में जानेंगे, लेकिन शुरुआत के तौर पर हम छोटी संख्या लेते हैं। जैसे मैं एक संख्या लिख रहा हूं अठहत्तर। इस संख्या में दो अंक हैं, एक अंक इकाई का, एक अंक दहाई का। इस संख्या को हमने छोटी कक्षाओं में स्थानीय मान के रूप में किस प्रकार से लिखा था, जैसे इसको मैं लिख देता हूं सत्तर प्लस आठ। सत्तर को हम लिख सकते हैं सात गुना दस, सात दहाया सत्तर और प्लस आठ। यह Prasarit rup है। इसी प्रकार यदि हम तीन अंकों की संख्याएं लें, दो सौ अठहत्तर, इसमें Ikayi dahayi और सैकड़ा तीन अंक हैं, तो सैकड़ा का मतलब सौ, तो सैकड़ा के स्थान वाले अंक के गुणा में लिखेंगे हम सौ इस अंक के, और दहाई के स्थान वाले अंक के गुणा में लिखेंगे हम दस, और फिर उसके बाद में इकाई का अंक, और इन तीनों को हम जोड़ देंगे। आप इनको जोड़कर देख भी सकते हैं गुणा करके। दो को सौ से गुणा किया दो सौ, प्लस सात को दस से गुणा किया सत्तर, प्लस आठ, दो सौ प्लस सत्तर प्लस आठ, दो सौ में सत्तर जोड़ने पर दो सौ सत्तर प्राप्त होते हैं और उसमें आठ जोड़ने पर दो सौ अठहत्तर प्राप्त होते हैं। तो आप इस प्रकार से दोबारा इसे चेक कर सकते हैं। इसी प्रकार से यदि हम चार अंकों की संख्या लें, जैसे पांच हजार दो सौ अठहत्तर, इसमें चार अंक हैं, Ikayi dahayi sainkada और हजार। तो हम हजार वाले अंक के यानी पांच के गुणा में लिख देंगे एक हजार, प्लस दहाई वाले अंक यानी दो के गुणा में लिख देंगे, दहाई नहीं सॉरी सैकड़ा वाले, सैकड़ा वाले अंक के गुणा में हम लिख देंगे सौ प्लस दहाई वाले अंक यानी सात के गुणा में लिख देंगे हम दस यानी सात गुणा दस और प्लस इकाई का अंक। पाँच गुणा एक हज़ार, फिर दो गुणा सौ प्लस सात गुणा दस प्लस आठ, पहले हज़ार का गुणा, फिर सौ का गुणा, फिर दस का गुणा और अंत में इकाई का अंक। इस प्रकार से हम संख्याओं को विस्तारित रूप में लिख सकते हैं। अब क्या इससे बड़ी संख्या भी हम लिख सकते हैं? बिल्कुल लिख सकते हैं। जैसे मैं एक संख्या लिख रहा हूँ, पैंतालीस हज़ार दो सौ अठहत्तर। अब इसमें हमारे पास है इकाई, दहाई, सैकड़ा, हज़ार, दस हज़ार। यानी पहला जो अंक है वो दस हजारवां अंक है तो इसके गुणा में हम लिख देंगे दस हज़ार, यानी एक के आगे चार शून्य प्लस उसके बाद में यह अंक हज़ार वाला है तो इसको लिखेंगे हम पाँच गुणा एक हज़ार प्लस इसके बाद वाला अंक है वो है सैकड़ा का, उसके गुणा में हम लिख देंगे सैकड़ा यानी कि सौ प्लस उसके बाद वाला अंक है दहाई का सात, इसको लिखेंगे सात गुणा दस और प्लस उसके बाद में इकाई का अंक। इस प्रकार से हम संख्याओं के विस्तारित रूप को या Prasarit rup को लिख सकते हैं। इससे भी बड़ी संख्या क्या हम ले सकते हैं? चलिए एक अंक और लेकर देखते हैं। मैं एक संख्या ले रहा हूँ दो लाख बयालीस हजार तीन सौ पचासी। इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, एक लाख। एक लाख में एक के आगे पाँच शून्य होते हैं तो बाईं तरफ से पहला जो अंक है उसके गुणा में हम लिख देंगे एक लाख, यानी एक के आगे पाँच शून्य प्लस फिर दस हजार वाला अंक है तो दूसरे अंक के गुणा में हम लिख देंगे दस हजार प्लस ये हजार वाला अंक है इसके गुणा में हम लिख देंगे एक हजार प्लस ये सैकड़ा का अंक है इसके गुणा में हम लिख देंगे सौ प्लस फिर दहाई का अंक है आठ, इसके गुणा में हम लिख देंगे दस और फिर प्लस अंत में इकाई का अंक। तो इस प्रकार से हम कितनी भी बड़ी संख्या को Prasarit rup में लिख सकते हैं। आप संख्याओं में देखिए, इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख और उससे भी एक अंक और ले लेंगे तो हम दस लाख आ जाएगा। तो उस स्थिति में हम बाईं तरफ से पहले अंक को दस लाख से गुणा, फिर उससे अगले अंक को एक लाख से गुणा, फिर दस हजार से, फिर हजार से, फिर सौ से, फिर दस से यानी दहाई से, और फिर उसमें अंत में इकाई का अंक जोड़ देंगे। तो इस प्रकार से आप संख्याओं के प्रसार को लिख सकते हैं।